नमस्कार दोस्तों मैं प्रसांत आप सब का स्वागत करता हूँ दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं UP PCS Preliminary Examination 2020 में अब ज्यादा समय नहीं बचा है और इस लाश्ट मोमेंट पर प्रीबियस इयर के क्वेस्चन्स को पढ़ना उन्हें हल करना बेहद अहम है क्योंकि पिछले वर्सों के जो हमारे अनुभव है वो ये बताते हैं कि लगभग हर वर्स प्रीबियस इयर के क्वेस्चन्स एक्जाम में या तो सीधे सीधे पूछ लिये जाते हैं या थोड़ा बहुत बदलाव करके पूछ लिये जाते हैं और इनकी संख्या अच्छी खासी रहती है पिछले एक्जामिनेशन और उससे पिछले एक्जामिनेशन में थोड़ा सा बदलाव देखने को मिला लेकिन अभी भी 15-20% question previous year से सीधे सीधे या तो थोड़े बदलाव के साथ पूछे जाते हैं और ऐसे में previous year के paper को हल करना exam के पहले बेहद महतोपूर हो जाता है आपके सुविधा के लिए हमने क्या किया है कि हमने subject में divide कर दिया है 2012 से लेकर 2019 तक के 8 वर्सों के paper को हमने subject में divide कर दिया है तो अब इस lecture में हम history of modern India को discuss करेंगे किसी और lecture में हम medieval और ancient history को discuss करेंगे किसी और lecture में हम polity को discuss करेंगे तो इसमें हम ये देखेंगे कि केवल और केवल modern history के ही questions रहेंगे तो ये आपके सुविधा के लिए है कि एक ही वीडियो में आप modern history को देख लीजिए फिर polity को देख लीजिए दूसरे वीडियो में ताकि निरंतरता बनी रहें ये हमने किया है और जो भी वर्स सुरू होगा 2012 के questions हैं तो वो भी हम बताएंगे कि देखे 2012 के questions इतने आये थे फिर उसके बाद 13 में ये है 14 में ऐसे करके subject sorry year wise जो है हमने इसका distribution किया हुआ है वो जो कि आप आगे देखेंगे इस lecture को सुरू करूँ उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि हमने एक बहुत ही detailed test series UPPCS prelims examination के लिए बनाई है और पिछली बार जो हमने test series बनाया था उससे काफी ज़्यादा question exam में आया था तो अब ही तक अगर आपने बहुत कुछ नहीं पढ़ा है तो ये test series आपके लिए इस लिहाज से भी फायदे मंद होगी कि इसमें हमने बहुत लंबी लंबी व्याख्याएं लिखी है तो एक question अगर किसी topic से जुड़ा हुआ है तो फिर हम उस पूरे topic को ही समेट देते हैं और उसकी पूरी complete व्याख्या करते हैं तो अगर निर्वाचन आयोग से प्रस्त हमने पूछ लिया है तो फिर पूरे निर्वाचन आयोग के बारे में उस ब्याख्या में लिखा जाता है इसी video के description में आपको demo pdf का link मिल जाएगा वो आप जो है देख लेंगे अगर आपकी बहुत अच्छी तयारी हो चुकी है तो ऐसे में आपको test जरूर जोईन करना चाहिए क्योंकि जो मुखे examination है उसमें हिस्सा लेने से पहले आपका demo हो जाना चाहिए आपकी practice हो जानी चाहिए और हमारे test series में बहुत अच्छे questions हमने रखे हैं तो आपकी practice बहुत बहतर होगी इसके अलावा हम PDF भी download करने की सुगदा देते हैं जिसमें की काफी बिस्तार से उस प्रस्न की ब्याख्या लिखी होती है जिससे भी आपकी तयारी होगी तो जो लोग बहुत अच्छे से पढ़े हैं उनके लिए भी test online वो attempt करें जिससे उनकी अधिक से अधिक practice हो ब्याख्या को पढ़ें और जो लोग अभी बहुत अच्छे से prepare नहीं हैं उनके लिए इतने कम दिनों में बहुत helpful जो है इस test series की ब्याख्या होने वाली है और test लगा करके जब हम ब्याख्या को पढ़ लेते हैं तो हमें बड़े लंबे समय तक चीजें याद रहती हैं तो cool इसमें 25 test है जिसमें से 10 full test है जैसा कि 150 questions का और इसके अलावा जो है 5 इसमें आपके current affairs का test है और साथ ही जो मुखे subjects हैं उनसे जो है दो-दो test series और जो थोड़े कम गंभीर subject हैं जिनसे कम question पूछे जाते हैं उनसे एक-एक test series रखी गई है जैसे geography से दो test series है, polity से दो test series है, modern history से एक है, medieval, ancient, art and culture से एक है इस तरीके से करके हमने किया है तो इस test को join करने के लिए आपको क्या करना होगा, आपको simply यह करना होगा, कि या तो आप अपने laptop पे www.decodeexam.com को open कर लीजिये, वहाँ पर open करने के बाद sign up करने का option है, वो कर लीजिये, जब आप website के homepage पर पहुंच जाएंगे, तो वहाँ आपको test का एक icon दिखेगा, उस पर UP PCS Preliminary Examination लिखा हुआ दिखेगा, उसके नीचे attempt test का एक बटन होगा, और उस attempt test के नीचे एक join नाव का बटन होगा, तो attempt test में जब आप click करेंगे, तो एक test आप जो है, डेमो के रूप में free में दे सकते हैं, हमारी quality को judge कर सकते हैं, website की इस प्रकार से चल रही, यह सारी चीज़े judge कर सकते हैं, और वही से उसकी PDF भी download कर सकते हैं, साथ ही इस वीडियो के description में भी हम PDF दे देंगे, अगर आप mobile से करना चाहते हैं, तो आप हमारे mobile app को decode exam लिख करके download कर लिजे, sign up कर लिजे, sign up करने के बाद, जब आप app के home page पर जाएंगे, तो वहाँ नीचे दिखेगी, एक attempt का और एक join now का button भी देखेगा, तो attempt test पे जा करके, एक test आप free में दे सकते हैं, PDF डाउनलोड कर सकते हैं, अगर आपको अच्छा लगता हो, तो join now, जो button है, उस पे click करके payment करके, आप इस test series से जूड सकते हैं, अगर इस पूरी प्रक्रिया में जो मैंने आपको बताया, कोई आपको दिक्कत हो, तो 9506-742-546 पे आप हम से संपर्क कर सकते हैं, 10 से 6 के बीच में, WhatsApp से, काल से, ठीक है, तो यह पूरी बात हो गए, अब हम जो है, सुरू करते हैं, तो यह 2012 का पहला question हम देख रहा हैं, ठीक है, तो इसको हम किस प्रकार से बढ़ें और आप किस प्रकार से बढ़ें, उसको इस प्रकार से आप समझें, कि आप एक-एक प्रस्न को मेरे साथ पढ़ें, और मैं आपको 5-10 सेकेंड का समय भी देता चलूँगा, ताकि आप जो है, अपना उत्तर भी चैट में देते हुए चलें, ठीक है, और जो भी examination के लिए strategy ह किस प्रकार से ऐसे भी questions, जो हमें बहुत अच्छे से तो नहीं आते हैं, लेकिन उससे किस प्रकार से हम हल कर सकते हैं, वो भी मैं आपको सिखाते हुए चलूँगा, तो चलिए पहले प्रस्न से शुरू करते हैं, तो सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए, तथा कूट से सही उत्तर का चैन कीजिए, तो सुची किस की है, तो समाचार पत्र की सुची है, और भासा की सुची है, ठीक है, यहाँ पात्र लिख दिया गया है, समाचार पत्र और भासा, मतलब कौन समाचार पत्र किस भासा में छपता था, यह है, तो भारत मित्र बंगाली, र नहीं है या बहुत अच्छी तयारी है भी तो भी ये प्रस्ण देखने में मुस्किल लग रहा है। तो यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर वो केवल एक समाचार पत्र के बारे में पूछना चाहता है क्योंकि यूपी का ये आयोग है तो एक पत्र के बारे में पूछना चाहता है और हमारी हिंदी से ये जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पर अगर आप देखें कि आपको कुछ भी न पता हो कि नायक किस भासा में निकलता था, प्रजामित्र किस भासा में निकलता था, राष्ट्रमत किस भासा में निकलता था, केवल यह आपको पता हो कि यह जो भारत मित्र है, यह हिंदी में निकलता था, ठीक है, यह भारत मित्र बहुत प्रसिद्ध पत्र था कलकत्ता से निकलता था और ये कलकत्ता में पहला हिंदी पत्र था और इसलिए ये प्रसिद्ध था तो भारत मित्र अगर आपको हिंदी पता है कि भारत मित्र हिंदी में निकलता था एक्जामिनर यही पूछना चाहता है कि आप भा भारत मित्र आपको हिंदी पता है, तो A का 3 होगा, और अगर A का 3 होगा, ठीक है, A का अगर 3 होगा, तो आप देख लिजिए कि केवल जो है, C में ही 3 है, और ऐसे में आपका उत्तर सीधे सीधे हो जाएगा C, आपको राष्ट मत प्रजा मित्र नायक के बारे में जानने की जोरत नहीं है, केवल आपको ये जानने की जोरत है, कि भारत मित्र हिंदी है, अगर ये आपको पता है, तो ये आपने क्रेक कर लिया, इसका उत्तर होगा C, अब आप बैठा सकते हैं कौन किस भासा में है, ठीक ह अब दूसरे प्रस्न पे आते हैं 1937 के चुनाव के पस्चात यूपी में गठित मंत्री मंडल में किसको बित्विभाग सौपा गया था 1935 के बाद 1937 के प्रांतिये चुनाव प्रांतिये स्वायतत्ता मिलने के बाद प्रांतिये चुनाव तो कौन इसमें से यूपी में जो मंत्री मंडल गठन थेत हुआ उसके बित्विभाग के मंत्री थे गुविंद बलबपंत, रफी अहमद किद्वई, कैलास नात काटजू और मुहबब इबराहिम ये कई बार पूछा जा चुका है और इसका उत्तर है बी, रफी अहमद किद्वई, और इस मंत्री मंडल के प्रधान मंत्री कौन थे? तो इस मंत्री मंडल के प्रधान मंत्री थे गुविंद बलबपंत, आजादी के बाद जो सरकार गठित हुई स्वतंत्र भारत में उत्तर प्रदेश की उसके भी ये प्रथम मुख्य मंत्री थे तो आजादी से पहले जो सरकार गठीत होती थी प्रांतों में उसमें जो मुख्य मंत्री होता था उसे प्रधान मंत्री कहते थे तो ये प्रधान मंत्री थे गोबिंद बलब पंत और इन ही के सरकार में रफी अहमद किद्वई को बित्विभाग सौपा गया था आगे बढ़ते हैं निम्न में से किन आंदोलनों ने महिलाओं को घर की चार दिवारी से बाहर निकाला स्वदेशी आंदोलन, होम रूल, आंदोलन, असहोग आंदोलन और सविनय अवग्यां आंदोलन इसका उत्तर जल्दी से दे तो देखिए स्वदेशी आंदोलन पहला भारत में हुआ सबसे जबर्जस्त आंदोलन था जिसका स्वरूप काफी ब्यापक था और काफी उग्र भी था इसमें पहली बार महिलाओं ने भाग लिया यानि महिलाओं ने महिलयें अपने घर से पहली बार निकली तो यह स्वदेसी आंदोलन था इसके बाद जैसा के हम जानते हैं Home Rule League जो आंदोलन चला दो होम रूल लीग आंदोलन चले एक तो तिलक जी के नित्रित्व में और दूसरा एनी बेसेंट के नित्रित्व में तो होम रूल लीग आंदोलन में एक धड़े का तो नित्रित्व एक महिला ही कर रही थी एनी बेसेंट हाला कि वो विदेसी थी लेकिन थी वो भी महिला ही तो इसमें भी और असहयोग आंदोलन में तो बहुत अधिक महिलाओं की भूमिका देखने को मिली और अगर हम बात करें सबीनय अवग्या अंदोलन की तो धर्सना के रेड में एक प्रक्षात महिला का नाम आता है और कई बार धरसना पे जो धावा बोला गया था गोदाम पे नमक के वो प्रस्न बनाया जाता है तो अभी कमेंट करके बोलिए कि धरसना में जो धावा बोला गया था वो किनके द्वारा किया गया था कमेंट करके बताइए तो हमारा उत्तर क्या होगा 1, 2, 3, 4 यानि 4 तो इसका मतलब है कि D, 1, 2, 3, 4 यानि उपरोक्त सभी उत्तर प्रदेश में अभी तक यह कहा जाता था कि जिस प्रस्ण में उपरोक्त सभी हो वो 10 बार में 8 बार सही हो जाता है यानि उपरोक्त सही 10 क्वेस्चन में मार दीजिये 8 आपका सही हो जाएगा अब यह चीजें धीरे धीरे बदल रहे हैं अगला प्रस्ण वे राष्टी नेता कौन थे जो 1925 में Central Legislative Assembly के अध्यप्छ निर्वाचित हुए काफी repeated प्रस्ण है लगवग हर तरह की परिक्षा में इस प्रस्ण को पूछा जा चुका है और कई कई बार पूछा जा चुका है तो वे राष्टी नेता कौन थे जो 1925 में Central Legislative Assembly के अध्यप्छ निर्वाचित हुए थे मोतिलाल नेरूस सी आरदास बल्लब भाई पटेल मैं पढ़ रहा हूँ उतने में ही आप अपना उत्तर लिख दिया करिए ठीक है तो इसका उत्तर है D बिठल भाई पटेल बल्लब भाई पटेल के बड़े भाईया बिठल भाई पटेल तो चोथे का हमारा उत्तर हो जाएगा D आगे बढ़ते हैं सुची एक को सुची दो के साथ सुमिलित किजिये तथा सुचीओं के नीचे दिये गए कूट से सही उत्तर का चैन करिए तो सुची एक है कांग्रेस के अध्यक्ष और सुची दो है अधिवेशन तो अब पूछा ये जा रहा है कि कांग्रेस के किस अधिवेशन के किस ब्यक्ति ने अध्यक्षता की अब ये प्रस्ण आप देखिए डाक्टर एम अनसारी पूरसुत्तम दाश्टंडन सरोजनी नाइडू सुभास चंद्रबूस इसमें दो नाम काफी एतिहासिक है या दो अधिवेशन काफी महतोपूर है इस नाते से ये प्रस्ण पूटप किया गया है अब देखने पर तो ये लग रहा है कि हमें चारो के चारो जो आपसंस है उनका ठीक ठीक उत्तर आएगा तो हम इसको हल कर पाएंगे लेकिन ऐसा नहीं है इसमें जो है ये पूछा जा रहा है कि भारतिय राष्टिय अंदोलन के एक बहुत बड़े ब्यक्तित्व सुभास चंद्र बोस नेता जी बोस किस ने किस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी कांग्रेस के ये प्रस्ण पूछा जा रहा है और सारी चीजें तो अलग है और दूसरा ये है कि प्रथम भारतिय महिला जो कांग्रेस की अध्यक्षा बनी वो किस अधिवेशन में बनी ये दोनों महतोपूर बाते हैं ठीक है? तो यही पूछा जा रहा है इन दोनों में से अगर किसी एक का भी उत्तर आपको पता है तो आप इस प्रस्न को क्रैक कर लेंगे आईए देखा जाए अगर हमें ये पता है कि सुबास चंडर बोस नेता जी बोस पहली बार हरी पूरा में अध्यक्ष बने तो इसका मतलब है कि D का 1 तो D हम देखे देखे D का 1 केवल और केवल C में है तो हमने क्रैक कर लिया हमें कुछ नहीं पता है मनसारी, पूर्सोतम दाश्टंडन, सरोजनी नाइडूकी C के बारे में हमें कुछ नहीं पता है लेकिन हमें हमारा उत्तर क्या है हमें हमारा उत्तर मिल चुका है अब मान लिजी हमें नेता जी के बारे में नहीं पता है लेकिन हमें ये पता है कि भारत प्रथम भारती महिला जो कांग्रेस की अध्यक्षा बनी उन्होंने कानपूर के अधिवेशन की अध्यक्षता की थी कांग्रेस की तो अब यहाँ अगर सरोजनी नाइडू, C का दो हमको पता है, तो आप देख लिजे, C का दो कहीं नहीं है, इसका मतलब यह C हमारा उत्तर है, तो इन दोनों सुचनाओं में से अगर कोई एक भी आपके पास होती, तो आप इस उत्तर को क्रेक कर लें, तो यह एक strategy है, आप प नेताजी सुबास चंद्र बोस कब बने कांगरेस के अध्यक्ष, उनके बारे में तो आपको जानना चाहिए, और चुकि सरोजनी नाइडू के बारे में इसलिए पूछा जा रहा है, कि वो प्रथम भारती महिला थी, जो कांगरेस की अध्यक्षा बनी, तो इसका उत्तर 5 क उत्तर हमारा हो जाएगा C, आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित कालेजों में सरोप्रथम किसकी अस्थापना हुई थी, हिंदू कालेज कलकत्ता, ये विप्रस्न बहुत बार पूछा गया, दिल्ली कालेज, मेयो कालेज और मुसलिम एंगलो ओरियंटल कालेज, तो इसका उ मोहन राय जी ने इस कालेज की अस्थापना की थी, और इसमें एक महत्वपूर्थ मुसलिम एंगलो ओरियंटल कालेज, इसकी अस्थापना सर सयद अहमद खान ने की थी, और बाद में यही कालेज अली गढ़ मुसलिम बिस्व बिद्यालय बना, और यही कालेज है, जिसने अलिगढ़ अंदोलन को जन्म दिया और ज्यादा तर जो विभाजन कारी मोमेंट छला भारत से अलग एक मुसलिम राष्ट्र बनाने की वो अलिगढ़ अंदोलन से ही निकल करके आया और ये मेयो कालेज इसमें जो है राजाओं के बच्चे बहुत धर्डले से पढ़ते थे तो मेयो कालेज और दिल्ली कालेज के बारे में कमेंट वाक्स में आप लिखिए अगला किस अधिनियम ने भारतवासियों को अपने देश के प्रसासन में कुछ हिस्सा लेना संभव बनाया चार्ट एक ठाथारस तैथिस, चार्ट एक ठाथारस तिरपन, गर्मेंट आफ इंडिया एक ठाथारस अठावन और इंडियन कॉंसिलेक्ट अठारसो एक सट A, B, C, D जल्दी से उत्तर लिखिए देखें इसका जो उत्तर है वो है A, 1833 का चार्ट एक्ट तो जो 1833 का चार्ट एक्ट आया था उसमें सेक्षन 86, धारा 87 का उलेक था और ये धारा 87 कहती थी कि कमपनी की नोकरी में धर्म, जाती, जन्म, स्थान, वर्ड आधी के आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा तो ये पहली बार बात 1833 के चार्ट एक्ट एक्टिनियम में कही गई हाला कि इस सेक्षन 87 के बिरोध में जो इस्ट इंडिया कमपनी के कोट आफ डिरेक्टर्स थे वो खड़े हो गए और उन्होंने कहा कि हम इसे भारत में लागू नहीं होने देंगे तो ये प्रावधान तो 1833 के चार्टर्ड में किया गया लेकिन ये लागू नहीं हुआ और ऐसे में जब ये लागू नहीं हुआ तो ये सोचने का भी से है कि क्या इसका उत्तर 1833 का चार्टर्ड हो सकता है क्योंकि केवल लिखा गया लागू नहीं हुआ यानि अपने देश के प्रसासन में कुछ हिस्सा लेना संभव नहीं बनाया क्योंकि ये इस तरह से लागू नहीं हुआ लेकिन हर जगा आप देखेंगे कि इसका उत्तर चार्टर्ड एक 1833 को ही माना गया है तो वही हमें जो है मानना है चार्टर डिक्ट 1833 एक माइने में और मातोपूर था और वो ये था कि 1813 में जो एक टाया था उसने इस्ट इंडिया कंपनी के ब्यापारी के अधिकार को समाप्त कर दिया था भारत में केवल दो चीजों को छोड़ करके चाय और चीन के साथ ब्यापार को छोड़ करके तो ये कहा गया कि अब इस्ट इंडिया कंपनी ही केवल भारत में ब्यापार नहीं करेगी इंग्लेंड की जितनी कमपनियां हैं या इंग्लेंड की जो भी नागरिक हैं सब को सोतंतरता है वो भारत में जाकर के ब्यापार करें यानि भारत में जो लूट चल रही है उसमें क्यों एक कमपनी को हिस्सा ना मिले सारे देश की कमपणियों को हिसा मिले इंग्लेंड की लेकिन 1839 के एक्ट में क्या किया गया कि जो चाय ब्यापार और चीन ब्यापार पर रेका धिकार बचा हुआ था इस्ट इंडिया कमपणी का उसे भी छीन लिया गया तो ये महतोपूर बात हुई अठारा सो तिरपन में हुआ ये कि जो लूट प्रणाली चल रही थी यानि इस्ट इंडिया कमपणी में जो भी नौकरियां दी जा रही थी वो इसी प्रकार से जैसे प्राइबेट कमपणीयों में इंटर्वियू ले करके नौकरी पे रख लिया जाता है बहुत सारी कमपणीयों में हाला के बहुत सारे कमपणीयों में एक्जाम्स भी होते हैं ठीक है तो क्या होता था कि अपने सगे संबंधी रिष्टेदारों को ज्यादा से ज्यादा नौकरियां बाट करके पुरस्कृत किया जाता था तो कोई प्रडाली नहीं थी और इसी लिए इस प्रडाली को कहा गया लूट प्रडाली लेकिन 1800 तीरपन के Chartered Act में कहा गया कि भाईया अब परिच्छा होगी तो एक प्रापर प्रडाली होगी उस एक्जाम के ही माध्यम से लोग जो है इन पदों पर आएंगे 1888 का Government of India Act इस नाते से बहुत महत्वपूर था कि इसने भारत से ब्रिटिस राज को समाप्त कर दिया और भारत सीधे क्राउन के प्रत्यक्छ नियंतरण में चला गया तो ये और इंडियन काउंसिल एक्ट 1861 इसने गवर्नर जनरल की कारेकानडी परिसद का बिस्तार किया ठीक है हम जब पढ़ते हैं भारत का संवेधानिक विकास तो उसमें बड़े डीटेल में इस पर बात करते हैं बात निकल गई थी तो इतनी बात हो गई आगे बढ़ते हैं प्रथम महायुद्ध के दवरान कहां पर भारत की एक अनंतिम सरकार बनी थी जिसके प्रेसिडेंट राजा महेंदर प्रताप थे अफगानिस्तान में, जर्मनी में, सिंगापूर में, तुर्की में देखें ये प्रस्ण बहुत महतोपूर हो गया है राजा महेंदर प्रताप से जुड़ा हुआ और वो क्यों मतोपूर हो गया है इसका उत्तर देने के बाल मैं आपको बताता हूँ तो इसका जो उत्तर है वो ये है कि ए अफगानिस्तान में ये सरकार बनाई गई थी और इस सरकार को बनाया था राजा महेंदर प्रताप ने और ये राजा महेंदर प्रताब जो है इनके बारे में ये कहा जाता है कि अलीगड मुस्लिम इनवर्सिटी जो है जिसे सर सायद आमत खान ने अस्थापित किया था अभी जिसे पिछले क्वेस्चन्स में हमने देखा था उसमें इन्होंने अपनी जमीन का दान किया था और इन्वर्सिटी प्रसाशन के द्वारा इनको कोई भी उचित सम्मान नहीं दिया गया इनकी एक मुर्ती भी नहीं रखी गई तो वहां के अस्थानिय लोगों की डिमांड ये थी कि राजा महेंदर प्रताप के स्वतनतरता संग्राम से नानी थे इनके नाम पर भी एक किया जाए ताकि 2022 तक राजा महेंदर प्रताप के नाम पर एक विश्व विद्यालय को बनाया जा सके इसलिए ये अहम है जानकारी इनके बारे में थोड़ा और डीटेल में थोड़ा सा आप लोग अलग से इंटरनेट पर पढ़ लीजिएगा इनसे क्वेस्चन आ सकता है 12-16, 14-18, 15-21, 16-22 जल्दी से इसका उत्तर दीजिए देखे एज आप कंसेंट एक्ट आया था 1891 में उसमें ये कहा गया कि 12 वर्स से कम आयू की लड़कियों का बिबाह अवैध है यानि उस पर रोक लगा दी गई जब ब्रिटिस सरकार ने ऐसा किया ये एक्ट पारित किया तो इसका बहुत तीब्र विरोध तीलक जी के द्वारा किया गया और वो इस आधार पर किया गया कि हमारे पारिवारिक मामलों में हमारे साधी बीबा धर्म आदी के मामलों में हस्तक छेप करने वाले ये अंग्र 12 वर्ष से कम उम्र की लड़की की साधी नहीं की जानी चाहिए लेकिन तुम हमको स्वराज दो हमारे समाज में जो भी बिसंगतियां है जो भी कुरूतियां है उसको हम स्वैम दूर करेंगे हमारे समाज में हस्त छेप करने वाले तुम अंग्रेज होते कौन तो तिलक जी ने जो है उसका विरोध किया था बाद में 1930 में उसी में संसोधन किया गया है एक्ट में और इसे सार्दा अधिनियम कहा गया और इसमें जो है 14 एवं 18 वर्ष निर्धारित की गई क्रमसा लड़कियों और लड़कों का उम्र आगे बढ़ते हैं लंडन में ब्रिटीस इस्ट इंडिया कमपनी के गठन के समय भारत का निमली लिखित में से कौन बात साह था अकबर जहागीर साह जहां और अंगे ये बिप्रस्न बहुत बार रिपीट हुआ है और इसका उत्तर है जैसा कि आप जानते हैं अकबर अकबर के समय में ये हुआ था आगे बढ़ते हैं राम मोहन एक सेकेंड राम मोहन राय को राजा की उपाधी किस ने दे थी ये भी प्रस्न बहुत बार पूछा जाता है लाट बिलियम बेंटिंग ने अकबर दुतिय ने ब्रह्म समाज की अनुयायों ने सती प्रथा का विरोध करने वाले बुद्ध जीवियों ने A, B, C, D इसका उत्तर जल्दी से बताएं तो इसका उत्तर है अकबर दुतिय ने राजा राम मोहन राम मोहन राय को राजा की उपाधी दी थी और अपनी पेंसन बढ़वाने के लिए इन्हें लंदन भेजा था ब्रिटिस संप्रभू से ब्रिटिस राजा से गुहार लगाने के लिए कि हमारी पेंसन के मामले को आप जा करके राजा के सामने उठाईये और वहीं उसी यात्रा में ब्रिश्टल में इनके मृत्यू भी हो गई तो इन्हें राजा की उपाधी अकबर द्वितिये ने दी थी अकबर द्वितिये वही मुगल बात्साह कि जिसके सासनकाल में मुगलों का सिक्का चलना भी बंद हो गया लिटरली सिक्का वो कहोत वाली सिक्का नहीं उनके की मुद्रा आगे औरंग जेब की मृत्यू के समय मराठा नेत्री तो किसके हाथों में था संभूजी, राजाराम, जीजावाई, तारावाई और अंग्जेब की मृत्तिव के समय मराठा नित्रितु किसके आथों में था जल्दी से उतर दे A, B, C, D छत्रपती सिवाजी महराज की मृत्तिव के बाद उनके पुत्र संभाजी महराज गद्धी पर बैठे संभाजी महराज की औरंग्जेब द्वारा हत्या कर दे गए और इसके बाद उनके छोटे भाई राजा राम गद्धी पर बैठे उनकी भी मृत्तिव जल्दी ही हो गई और ऐसे में तारा भाई ने एक चार वर्षिय लड़के सिवाजी सेकेंड को छत्रपती घोसित किया और उसकी संरक्षिका बन करके ये सासन करने लगी तो जब औरंग जेब की मृत्ति हुई तब मराठा गद्धी पर तारा भाई बैठी थी बहुत प्रॉमिनेंट लीडर सतारा में मराठों को इन्होंने बांध करके रखा और युद्ध का संचालन भी ये करती थी तो केवल राज महलों में पालिटिक्स ही नहीं करती थी बलकि जो है युद्ध के मैदान में तलवार भाजी भी करती थी तारा भाई आगे तो ये हमने 2012 के पेपर को देख लिया पीछे मूड करके देखें तो कुल 12 क्वेस्चन हमें देखने को मिले है ध्यान रखिए कितना इंपोर्टेंट है Modern History इसका नमूना आपने देख लिया 12 क्वेस्चन केवल Modern History से है अभी हिस्ट्री पूरी नहीं हुई ancient, medieval और art and culture ये बचा हुआ है हम केवल Modern देख रहा है और इसी में हमें 12 प्रस्ण देखने को मिले तो एक्जाम के भी दृष्ट्री कोड से आपको ये बात समझ में आ गई होगी कि राष्ट्रिय आंदोलन और Modern History बेहद महतोपूर है अगर पूरे हिस्ट्री की बात करे हम तो 20 से लेके 25 क्वेस्चन हर वर्स हिस्ट्री से ही क्यवल आते हैं आगे बढ़ते हैं निमनलिखित में से कौन जहांगीर के दरबार में ब्रिटिस सासक जेम्स प्रथम का राजदूत बना था बिलियम हाकिन्स, बिलियम फिंच, पिट्रा, डेला, विला और एडवर्टेरी A, B, C, D काफी फेमस नाम है तो इसका उत्तर है A. बिलियम हाकिन्स बिलियम हाकिन्स बिलियम हाकिन्स को अर्वी फार्सी, तुर्की, इन भासाओं का अच्छा ग्यान था जहांगीर इससे प्रभावित भी हुआ और इससे 400 रुपए का मनसब भी दिया और इससे एक उपाधी दी फिरंगी खान की हाला कि इस्ट इंडिया कंपनी को ब्यापार करने का अधिकार उसने जो है नहीं दिया ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं इसका उत्तर है बिलियम हाकिन्स तो तेरा का उत्तर बिलियम हाकिन्स अब आते हैं निमन लिखित में से कौन सा युगम सही सुमेलित नहीं है निम्न में से कौन सा युगम सही सुमेलित नहीं है पुना जजिया लगाना मुसली पट्टम पर अधिकार सती प्रता निजसेद अधिनियम और लाड बिलियम बैटिंग और दास्ता कांथ मैलकम तो अगर आपको दास्ता के अंथ से आप पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि मैलकम नहीं था तो अगर ये पता है आपको इससे जुड़ा था एलेन बरू अगर ये आपको पता है तो आपने इस प्रस्न को क्रेक कर लिया एक्जामिनर भी किवल आपसे यही पूछना चाहता है ठीक है निश्चित रूप से ये सब जो है थोड़े मुस्किल हमें लग रहे हैं ठीक है तो दास्ता का अंथ एलेन बरू ठीक है आगे बढ़ते हैं निम लिखित में से किस आंदोलन के साथ अरूडा आसफली जुड़ी है बहुत बार पूछा गया प्रस्न बहुत बार पूछा गया अरूडा आसफली अमर हो गई असयोग अंदोलन, सभिनय वग्या अंदोलन, व्यक्तित सत्यागरा, भार छोड़ो अंदोलन, A, B, C, D इसका उत्तर सीधा सीधा है भार छोडो अंदोलन यानि D तो अरूडा आसफली भार छोडो अंदोलन से जुड़ी हुई थी आगे बढ़ते हैं शूची 1 को सूची 2 से सुमेलित कीजिए तथा सूची के नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए सूची 1 लेखक और सूची 2 किताब का नाम अब इसका उत्तर जो है आप कमेंट में दीजिए अब अगर हम ये देखें तो हमें काफी मुश्किल लग रहा है है अब इतना कौन याद करें लेकिन अगर इसमें हम ये देखें कि discovery आफ इंडिया तो हम सभी को याद है कि discovery आफ इंडिया तो जवाहरलाल नहरू ने लिखा था ही दूरदर्सन पर discovery आफ इंडिया नामक एक प्रोग्राम भी आता था अभी YouTube पर भी बहुत सारे वीडियो पड़े हुए हैं तो अगर हमें ये पता है कि D का 3 होगा ये हमें पता है कि D का तो 3 होगा Discovery of India तो जवाहरलाल नहरू ने लिखाई है तो अगर हम D का 3 देखें तो हमें 2 जगन दिखता है एक तो A में और एक C में तो इसका मतलब है कि B हमारा उत्तर नहीं होने वाला है हमें प्रस्न का एक चीज़ ध्यान रखें हमें प्रस्न का उत्तर नहीं पता है हम क्यों अपने दिमाग का प्रयोग कर रहा है एक सूचना पर की जवाहर लाल नहरू ने डिस्कबरी आफ इंडिया लिखा यह हम जानते है तो हम जान गए कि D का 3 होगा तो हमें ये पता चला कि B नहीं होगा उत्तर और क्या नहीं होगा D नहीं उत्तर होगा तो उत्तर या तो A होगा या C होगा तो हमने दिमाग लगा करके 4 आपसन को 2 में बदल दिया तो 4 से भले 2 इस तरह के एक्जामिनेशन में 4 से भले 2 तो जब 4 से हमने 2 कर दिया है तो या तो A उत्तर होना चाहिए और या तो C उत्तर होना चाहिए हाला कि ये थोड़ा मुश्किल है यानि A का 2 तो हमें ये पता चल जाएगा कि हमारा उत्तर A सही है हाला कि ये प्रस्ण थोड़ा सा मुश्किल जरूर था और किवल एक सूचना ये नहीं चाहता था ये इन तीनों लोगों में से किसी एक की एक ना एक की सूचना भी चाहता था तो सोला का हमारा उत्तर हो जाएगा A ठीक है तो इसको एक बार मिला लिया जाए तो A का 2 मदर इंडिया B का 1 फ्रीडम अट नाइट C का 4 गिल्टी मैन आफ इंडिया अज पार्टिशन और D का 3 जवारलाल नहरू डिसकवरी आफ इंडिया आगे और अधिवेशन 1940 की अध्यक्षता किसने की थी A, B, C, D तो इसका उत्तर है मुहम्मद अली जिन्ना ने इसकी अध्यक्षता की थी और यहीं पर पाकिस्तान प्रस्ताव को पारित किया गया हाला कि उस समय तक पाकिस्तान इस सब्द का प्रयोग नहीं किया गया था लेकिन एक भारत से प्रिथक एक मुसलिम राष्टर की मांग यहाँ पर की गई थी तो इसका उत्तर है C. मुहम्मद अली जिन्ना अगला 1942 में कांग्रेस के बंबई या धिवेशन में किसके द्वारा भारत छोड़ो प्रस्तावित किया गया था जवाहर लाल नहरू नरेंद्र देव राजेंद्र प्रसाद जेबी क्रिप्रानी A. B. C. D तो इसका उत्तर है जवाहर लाल नहरू तो 18 का उत्तर हो जाएगा हमारा A. जवाहर लाल नहरू कठिया प्रथा का तात्पर था तीन कठिया सब्द से थोड़ा सा समझने का प्रयास करिए तो क्या तात्पर था तो इसका तात्पर था कि 3 बटा 20 भूभाग पर नील की खेती करना है या निवार्य था और इसी से निलहे परिशान रह रहे थे तो 19 का हमारा उत्तर होगा A आगे बढ़ते हैं 20 निमले लिखित में से भारती राष्टी कांग्रेस के किस अधिवेशन में महात्मा गांधी ने कहा था कहा था गांधी मर सकते हैं परंतु गांधी वाद हमेशा बना रहेगा कलकत्ता अधिवेशन 1928, लाहोर अधिवेशन 1929, मदरास अधिवेशन 1927 और कराची अधिवेशन 1931 जल्दी से इसका उत्तर बताएं तो इसका उत्तर है कराची अधिवेशन 1931 में ये बात महात्मा गांधी जी ने कही थी और वो गांधी इरुविन समझोते के बाद ये हुआ था तो इसके बाद इसमें इन्होंने कहा था अगला डेकन एजुकेसनल सोसाइटी के अस्थापना से कौन संबंधित था जश्टिस्ट रानाडे, फिरोज सामेहता, बीजी तिलक, दयानंद सर्वस्ति तो इसका उत्तर है बीजी तिलक, बाल, गंगा, धर तिलक, डेकन, एजुकेसनल सोसाइटी से जुड़े हुए थे ठीक है? आगे बढ़ते हैं किसने कहा था तिलक भारतिय असांति के जनक हैं? किसने कहा था तिलक भारतिय असांति के जनक हैं? A, B, C, D, V, Chirol, Louis Fischer, Webb Miller, Ladri D ये प्रस्ण बहुत बार पुछा गया है और इसका उत्तर है V, Chirol या इसको पढ़ा जाता है B, C, Rol ठीक, उसी ने कहा कि तिलक भारतिय असांती के जनक हैं जबकि भारतिय लोगों ने क्या कहा? कि भारतिय लोगों ने कहा कि तिलक लोक मानने हैं लोगों में प्रत्थिष्ठित, लोगों में प्रसंसनीय लोक मानने माउंट बेटन योजना आधार बनी मन बाटन योजना भी इसको कहते थे माउंट बेटन योजना आधार बनी ब्रिटिस वारत ब्रिटिस सासन की निरंतरता की सत्ता के हस्तांतरंड की देश के विभाजन की साम्प्रदाइक समस्याओं के समाधान की A, B, C, D ये जो है देश के विभाजन की आधार बनी तो 23 का हमारा उत्तर है C माउंट बेटन योजना देश के विभाजन की आधार बनी आगे बढ़ते हैं 1937 में प्रांटों में मंत्री मंडल के निर्माड के उपरांद कांग्रेस का सासन कितने महिने चला था 1935 के अधिनियम के अनुसार 1937 में हुए चुनाओं के बाद प्रांटों में जो कांग्रेस की सरकारें अस्थापित हुई वो कितने महिनों चली A, B, C, D तो इसका उत्तर है A, 28 महिने ये सरकार चली थी और क्यों बाद में ये सरकार नहीं चली तो हुआ ये कि तब का गवर्नर जनरल लाड लिन लिथगो ने ये गोसित कर दिया कि भारत भी सेकेंड वर्ल्ड वार में जर्मनी के बिरुद्ध युद्धरत है यानि भारत भी सेकेंड वर्ल्ड वार का हिस्सा है और ब्रिटेन के साथ वो भी जर्मनी के साथ युद्ध लड़ रहा है इस बात का कांग्रेसी नेताओं ने भारी विरोध किया कि बिना हमारे पूछे भारत की सेनाओं को सेकेंड वर्ल्ड वार का हिस्सा तुमने कैसे बना दिया तो हम लोग इस्तिपा दे देंगे तो इसका उत्तर है 24 का ए आगे बढ़ते हैं 25 निम्न लिखित में से किसने सरोप्थम भारत के लिए आपनी वेसिक स्वराज की मांग की थी राजगोपालाचारी और सरदार पटेल ने, पंडित मोतिलाल नहरू और गोबिंद बल्लप पंत ने, सरतेज बहादूर सप्रू और जैकर ने और जवाहर लाल नहरू और जगजीवन राम ने, A, B, C, D इसका उत्तर है, सरतेज बहादूर सप्रू और जैकर ने तो 25 का उत्तर हो जाएगा, C, नहरू रिपोर्ट के ये लोग भी सदस से थे कि आगे बढ़ते हैं, आजाद इन फोज की अधिकारियों के लाल किले में चल रहे मुकदमे में, उनके पक्छ से निमलेखित में से किसने वकालत की थी, C, आरदास, मोतिलाल नहरू, M, A, जिन्ना, सर, टी, बी, सप्रू, A, B, C, D आगे वाले वर्स के पेपर में हम देखेंगे कि यही प्रस्न रिपीट होगा, तो C, आरदास, मोतिलाल नहरू, M, A, जिन्ना, सर, टी, बी, सप्रू, ठीक है, तो इसमें उत्तर है, सर, तेज, बहादूर, सप्रू, सर, तेज, बहादूर, सप्रू, तो 26 का हो जाएगा, D, बहुत फेमस मुकदमा था, आगे अभी प्रस्न आएगा, तो उसमें हम इस पे डिटेल से बात करेंगे, इसमें बहुत सारे वकील थे, बुला भाई देशाई थे, जवाहरलाल नहरू, तो बहुत वर्सों के बाद उन्होंने जो है, कोट पाना हुआ था, बुला भाई दे साई, इसकी अध्यक्सता कर रहे थे, सार्टी भी सप्रूव अगरा, सारे लोग जो है कर रहे थे, तो ये जो 26 है, इसका उत्तर होगा, डी, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, 27, जालियां वाला बाग हत्या काइंट के विरोध में निमलिकित में से, किसने वाई सराय के कारे परिस्द से त्याग पत्र दे दिया था, बहुत बार, बहुत बार, बहुत बार पुछा गया प्रसना है, रविन्ना टैगोर, मदन मोहनमालवी, सर संकर नायर, और उप्रू 2013 का जो पूरा पेपर था, वो हमने समाप्त कर लिया है, तो 2012 का पेपर हमने समाप्त कर लिया, और 2013 का भी पेपर हमने समाप्त कर लिया, तो अब 2014 से सुरू करते हैं, बंगाल के विभाजन के समय, बंगाल का लेफ्टिनेंट गौर्नर कौन था? Sir Andrews Fraser H.N. Ridgely, Baudryki, A.T. A.R.U.N.D. ABCD बंगाल के विभाजन के समय बंगाल का लेफ्टिनेंट गौर्नर था तो इसका उत्तर है Sir Andrews Fraser बंगाल का लेफ्टिनेंट गौर्नर था जबकि बंगाल का विभाजन हुआ तो 28 का उत्तर हो जाएगा A और इस समय भारत का गौर्णर जन्रल कौन था? लाड करजा आगे बढ़ते हैं 29 ब्रिटिस पत्रकार H.W. नेविनसन जुड़े थे असयोग आंदोलन से, सबिनय अवग्या आंदोलन से, स्वदेसी आंदोलन से और भारत छोडो आंदोलन से A, B, C, D तो इसका उत्तर है C, स्वदेसी आंदोलन से आगे बढ़ते हैं 30 भारती राष्टी कांग्रेस का अंतिम अधिवेशन जिसमें बाल गंगाधर तिलक ने भाग लिया था तो अब देखिए आपसम देखेंगे अगर आप, तो आसान आपसम दिया गया है अगर आपने कलकत्ता अधिवेशन के बारे में ठीक से पढ़ा हो, तो आपको ये पता होगा कि कलकत्ता के अधिवेशन में चार महत्वपूर प्रस्ताव जो है गरम पंथियों ने पास कराये थे, तिलक के नित्रितु ने क्या-क्या था वो? तो पहला तो सुराज, दूसरा देसी सिक्षा, तीसरा स्वदेसी चौथा बहिसकार ठीक है, तो तिलक थे, सूरत दिवेशन 1907 जिसमें कांग्रेस का भाजन हुआ, उसमें जब जूता चपल चला तो उसमें तिलक जी ही भासट कर रहे थे और ये 1905 से ही लड़ाई चल रही थी गरमपंतियों की, कि कांग्रेस के अध्यक्ष का पद गरमपंतियों के पास होना चाहिए 1906 में दादा भाई नोरोजी को उन्होंने आगे कर दिया, दोनों पक्ष उनका समान करता था गरमपंतियों भी नरमपंतियों भी तो मान लिया गया, लेकिन 1907 में तो पूरी लड़ाई हो गई और कांग्रेस का क्या हो गया, विभाजन हो गया तो ये दोनों तो नहीं होगा, अब कलकत्ता अधिवेशन 1917 और अमरित सर अधिवेशन 1929 ये दोनों जो है आसपास के क्रम है लेकिन जब हम असहोग आंदोलन पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है कि असहोग आंदोलन शुरू होने से पहले ही तिलक जी की मृत्तिव हो गई थी यानि अगस्त 1920 में तो इसका मतलब है कि ये अमरित सर का अधिवेशन 1919 होना चाहिए ये मैं केवल और केवल आपको बता रहा हूँ कि हम दिमाग लगा करके किस प्रकार से उत्तर तक जो है पहुँच सकते हैं ठीक है तो ये होगा अमरित सर अधिवेशन 1919 डी आगे बढ़ते हैं महात्मा गांधी ने अपने निम्न पुस्तकों में से किसमें ब्रिटिस पार्लियामेंट को बांज और बेस्या कहा है सरोदय अथवा यूनिवर्सल डान एन आटो बायोग्राफी अब दी श्टोरी आफ माई एक्सपेरिमेंट बिद टूथ यानि सत्य के प्रेव अथवा गांधी जी की आत्मकथा दुनिया में सत्य आत्मकथाओं में इस किताब का नाम सरोच पर है और आस्चर होता है इसे पढ़ने के बाद कि कोई ब्यक्ति जब भारतिय राष्ट्री आंदोलन में अपने चरम बिंदू पर हो उस समय वो अपनी आत्मकथा में किस-किस तरह की बाते लिख सकता है कि अपने नौकर के जेब से बचपन में बीड़ी चूरा करके पीना आत्महत्या करने का विचार उसके लिए धतूरा खा लेना तमाम तरह की बातें जो जो था तो इसे बड़ी सच्ची आत्मकता माना जाता है ठीक है और हिंद स्वराज और दी स्टोरी आफे सत्यागरह तो हिंद स्वराज जो की प्रस्मोत्तरी के भासा में और गुजराती में लिखी गई है उसमें जो है इन्होंने ब्रिटिस पार्लियामेंट को बाज और बेस्या कहा है तो 31 का हमारा उत्तर होगा C जलिया वाला बागन संगार पर कांग्रेस जास्तिमिती की रिपोर्ट के प्रारूप लिखने का कारे सोपा गया था जवार लाल नेरू को महात्मा गांधी को C आरदास को फज लूल हक को ABCD तो इसका उत्तर होगा महात्मा गांधी को ये जिमेदारी दी गई थी और मदन मोहन मालवी इसके अध्यक्ष बनाए थे जो कांग्रेस की तरफ से जास्तिमिती बनाई गई थी उसके और इसका प्रारूप लिखा था महात्मा गांधी ने अब आपसे प्रस्नमा ये पूछता हूँ कि सरकार ने इस अत्याकांट की जाच के लिए कौन सी कमेटी बनाई थी ठीक है 32 का भी आगे महात्मा गांधी के साथ निम्न मुसल्मानों में से किसने बाल गंगा धर तिलक की अर्थी उठाई सौकत अली, मुहम्मद अली, मौलाना एयाजाद, म. अंसारी, A, B, C, D क्या उत्तर होगा इसका? तो इसका उत्तर होगा सौकत अली तो ये सौकत अली और मुहम्मद अली इन्ही दोनों ने भारत में खिलाफत अंदोलन की सुरुवात की थी और असहोग आंदोलन के साथ मिलकर के खिलाफ़त आंदोलन की सुरुवात जो है भारत में की गई थी खिलाफ़त और असहोग बाद में एक जूट होकर एक मंच पर गांधी जी के नित्रितु में आया था तो 33 का हमारा उत्तर है ए अगला इंडियन ओपिनियन पत्रिका के प्रथम संपादक थे एमके गांधी, अलबर्ट, बेष्ट, महादेव देशाई और मनसुक लाल नजर तो कौन थे? A, B, C, D तो इसका उत्तर है मनसुक लाल नजर ये जो है इंडियन ओपनियन पत्रिका के प्रथम संपादक थे और ये पत्रिका जो है निकलती थी दक्षिड अफ्रिका से जो है महात्मा गांधी के द्वारा अगला दादा भाई नौरोजी के विसाय में निमली खित में से कौन सा एक कथन असत्य है अब देख लिजे प्रस्न के आपसन हम पढ़ेंगे तो बड़े कठिन लगेंगा देखिए वो अब पहले भारतिय थे जो एलफिश्टन कालेज बंबई में गड़ी थे भावतिकी के प्रोफ प्राचित किया गया था तीसरा उन्होंने गुजराती पत्रिका रष्ट गुपतार कारंब किया था अब ये भी बहुत मुस्किल लग रहा और चोथा उन्होंने चार बार भातिराष्टी कांग्रेस की अध्यक्ष्टा के थे देखिए इस प्रस्न में एक्जामिनर केवल और केवल इतना पूछना चाहता था है कि दादा भाई नोरोजी ने जो कि बहुत सम्मानित नाम है वो कितने बार कांग्रेस के अध्यक्ष बने ये सूचना आपके पास है की नहीं और अगर आपके पास ये सूचना है तो इन सब सूचनाओं की आपको कोई ज़रुरत नही अगर ये आप जानते हैं कि दादा भाई नोरोजी चार बार नहीं तीन बार बने थे तो फिर जो है सारा प्रस्न आप करेक कर लिए तो दादा भाई नोरोजी क्या हुए थे तीन बार कांग्रेस के अध्यक्ष हुए थे पहला तो दूसरे ही अधिवेशन में 86 में दूसरा 93 में और तीसरा 1906 में जब गरमपंथी और नरमपंथी अपने अध्यक्ष बनाने के लिए काफी प्रयास करने लगे और ऐसे में जब नरमपंथियों को ये लगा कि गरमपंथी अपना अध्यक्ष बना लेगे कांग्रेस का तो उन्होंने धीरे से दादा भाई नोरोजूई का नाम जो है आगे कर दिया उस समय दादा भाई नोरोजूई बृद्ध हो चुके थे कांग्रेस के अध्यक्ष था उनको नहीं सौपी जा सकती थी लेकिन नरमपंथियों ने इसलिए दादा भाई नोरोजी के अध्यच बनाया क्योंकि उनका सम्मान सब लोग कर रहे थे और उनके नाम पर गरमपंथी विरोध नहीं कर सकते थे तो ये अगर सूचना पता है तो आपको पता हो जाएगा कि D गलत है तो 35 का D आगे बीजी तिलक के सजा के पस्चात नीमनलिखित में से किसने दया की वकालत की थी और कहा था संस्कृत के एक विद्वान के रूप में तिलक में मेरी दिल्चस्वी है संस्कृत के बड़े विद्वान थे बाल गंगा धर तिलक किसने कहा तो रभिना टैगोर, मैक्स मूलर, विपिन चनपाल और बिलियम जोन्स तो ये बात कहा था मैक्स मूलर ये भी जो है बहुत बिद्वान था मैक्स मूलर और बहुत का बड़ा जो है हमारे धर्म गरंथों का इसने कर दिया है 36 का हमारा उत्तर होगा B. Max Muller कांग्रेस के मंच से भारती राष्टी कांग्रेस के किस अधिवेशन में प्रथम बार स्वराज्य सब्द ब्यक्त किया गया था बनारस अधिवेशन 5 कलकत्ता अधिवेशन 6 सूरत अधिवेशन 5 और उप्रयुक्त में से कोई नहीं तो जाईर सी बात है दादा भाई नोरोजी स्वराज राष्टिय सिक्षा स्वदेसी बाइसकार ये चार प्रस्ताव पारित हुए थे तो हमारा उत्तर हो जाएगा 37 का B 37 का हमारा उत्तर होगा B आगे बढ़ते हैं भारती राष्टी अंदोलन से संबंधित निमलिखित घटना उपर विचार किजिए और नींचे दिये गए कूट से सही कालानुकरम का पता लगाईए BG तिलक का निधन एक अधिनियम के रूप में रोलेट विध्यक का पास होना जलियाँ वाला बाग नरसंगार और भारती राष्टी कांग्रेस का अमरिच सर अधिवेशन 1919 तो ये प्रस्न जो है पूछा जा रहा है कि पहले कौन घटना हुई तो देखे सबसे पहले इन में तो रोलेक्ट एक्ट आया रोलेक्ट एक्ट के बाद जलियाँ वाला नरसंगार हुआ तीन उसके बाद भारती राष्टी कांग्रेस का अमरिच सर अधिवेशन हुआ जिसमें बीजी तिलक ने भाग लिया चार और उसके बाद एक बीजी तिलक का निधन हो गया असयोग अंदोलन से पहले ठीक है तो हमारा उत्तर हो जाएगा 38 का हमारा उत्तर होगा ए ठीक है नेम्रलिखित में से कौन सायोग मसाही सुमेलीत नहीं है ये प्रस्न मुश्किल है निश्चित रूप से मुश्किल है इतना डिप में कहां कोई पढ़ता है और कहां से चीज़ें याद रहेंगे इसमें अगर जो है Party and Un-British Rule हो तो वही समझ में आ रहा है कि अपने को जो है चीज़ें पता हैं ठीक है? और SC Boss का Indian Struggle जिस पर काफी जो है रोक लगी हुई थी बाद में जो है विदेश से यह छपा तो इसका उत्तर सीधे-सीधे मैं बता देता हूँ ये India from Curgeon to Nehru and After इसे दुरगा दास ने लिखा Frank Morris ने नहीं लिखा और ऐसे में 49 का जो उत्तर है वो है D ठीक है? आगे बढ़ते हैं सुची 1 को सुची 2 के साथ सुमेलित कीजिये तथा सुचीयों के नीचे दिये गए कूट का प्रयोकर्श सही उत्तर चुनिये सुची 1, सुची 2 सुची 1 में है नाम और सुची 2 में है अंदोलन ठीक है? तो बिनोवा भावे होम रूल अंदोलन, बीजी तिलक बेक्तिगत, सत्यागरा, अरुड़ा, असफ़ली धरसना रेट और सरेज्मी नाइडू भारत छोड़ो अंदोलन तो सबसे आसान से करके देखते हैं कि हमको उत्तर मिलता है क्या सबसे आसान क्या है? कि बीजी तिलक हम जानते हैं होम रूल अंदोलन से ठीक है? तो अगर बी का होम रूल लीग अंदोलन है ठीक है? तो ये वन टू थ्री फोर ठीक है? तो अगर बी का वन है तो क्या हमें उत्तर मिल रहा है? तो देखिए बी केवल जो है इसमें है तो केवल हमें ये पता हो कि बीजी तिलक होम रूल अंदोलन हलाकि यह आसान प्रस्ण है इसलिए इसमें सब पता है कि अरुडा असप अली यानि C का फोर भारत छोड़ो अंदोलन और बिनोवा भावे ब्यक्तिकत सत्याग रही यानि A का 2 और सरोजणी नाइडू धरसना रेट आगे मैंने जो प्रस्णा आपसे पूछा था य लेकिन आप देख लिजिए कि केवल और केवल बीजी तिलक होम रूल अंदोलन पता होता तो इसका उत्तर मिल जाता तो 40 का हमारा जो उत्तर होगा वो होगा A ठीक है 40 का हमारा उत्तर होगा A ठीक है आगे बढ़ते हैं काकोरी केस के अभ्युक्तों के बचावेतु किसकी अध्यक्सा में एक सिमिती का गठन हुआ अचारे नरेंद्र देव, गोबिन्द बलब पंत्र, चंद्रभानु गुप्त और मोतिलाल नहरू A, B, C, D तो 41 का उत्तर है, B, गोबिन्द बलब पंत्र, जोकी उत्तर प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री थे काकोरी केस के अभ्युक्तों के बचावेतु, गोबिन्द बलब पंत्र के नित्रितों में ये बना अगला, दि मैन हू डिवाइड़ इंडिया पुस्तक के लेखक थे, मौलाना अबुल कलाम आजाद, डाक्टर राजेंदर प्रसाद, रफिक जकारिया और लेरी कालिंस और डोमिनिक ला पियरे तो इसका उत्तर होगा C, राफिक जकारिया ने जो है ये किताब लिखी थी, दि मैन हू डिवाइड़ इंडिया तो उत्तर होगा 42 का C, आगे बढ़ते हैं 43, अपनी फांसी से पूरो निम्न लिखित क्रांतिकारियों में से किस एक ने पीते हुए, ने पीने है तो दिये गए दूद को अस्विकार कर दिया और कहा, अब मैं केवल अपनी मा का दूद लूँगा 43 का उत्तर C, आगे बढ़ते हैं, 44, निम्न लिखित में से किस ने गांधी इरुविन समझोते में महात्मा गांधी के लाब को सांत्वना पुरुसकार कहा था जल्दी से इसका उत्तर बताईए तो इसका उत्तर है B, एलन, केम्पवेल, जानसन ने सांत्वना पुरुसकार कहा था 44 का B, अगला 45 निम्न लिखित में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है तो इसमें हम लोगों को कौन सा आ रहा तो भगवती चरण बोहरा दी फिलास्पिया बम इसको तो हम अच्छे से जानते हैं दफिलास्पिया बम ठीक है, उसके बाद और जो है कापसन अपने पास नहीं है ठीक है, तो हमारा उत्तर है ए, दे इंडियान सोसियो लाजिस्ट जो है इंडिया हाउस के जो संस्थापक रहे स्याम जी कृष्ण वर्मा उन्होंने लिखी थी और भगत सिंग ने लिखा था वाई, आई अएम एथिस्ट ठीक है और फोटिसिक्स नई दिल्ली में 1947 में अजजित अखिल भारतिय कांग्रेस समिती की बैठक में निम्लिकित में से किसने विभाजन के प्रस्ताव का समर्थन किया था गोविंद बलब पंत सरदार बलब भाई पटेल जे बी क्रिपलानी अबुल कलाम आजाद उसका उत्तर बताईए बड़ा महत्वपूर प्रस्न है A, B, C, D तो उसका उत्तर है अबुल, कलाम, आजाद ने प्रस्ताव का समर्थन किया था अगर ये पूछा जाए कि प्रस्ताव प्रस्तूत कि इसने किया था तो गोविंद बलब पंत ने किया था, बड़ा हिम्मत वाला ये काम था, सब तयार थे, अब ये बिभाजन एक नाट टाला जा सकने वाला भी से बन चुका था, ये सभी कांग्रेसी नेताओं को पता था, लेकिन फिर भी आप इतिहास में नामों को देखिए, मतलब ये एक गलत तरीके से इतिहास में अमर होने की कहानी थी, कोई करना नहीं चाहता था, सब तयार थे, लेकिन स्रे लेना इसका कोई नहीं चाहता था, अंत में गोवीन दबल लपन्त और अबूल कलाम आ जाते, ने इसको किया, 46, अगला 47, भारतिय स्वाधिंता बिध्यक को राज की स्विक्रिती प्राप्त हुई थी, अब डिट बहुत पास-पास के दे दिये गए, 18 जुलाई, 19 जुलाई, 20 जुलाई, 20 जुलाई, तो किसी को आता भी रहेगा, तो वो कन्फ्यूज हो जाएगा, हला कि इसका उत्तर है, A, 18 जुलाई, 1947, 18 जुलाई, 1947, ठीक है, अगला, नीमन लिखित में से किसने भारती राष्टी कांग्रेस के कराची अधिवेशन 1931 को महात्मा गांधी की लोक प्रियता और सम्मान की परकाष्ठा माना, इसी अधिवेशन में महात्मा गांधी ने क्या कहा था? मात्मा गांधी ने कहा था कि गांधी मर सकता लेकिन गांधी वाद जिन्दा रहेगा तो ये बात कहा था एसी बोस ने क्योंकि गांधी इर्विन समझोता ये करकर के आये थे थोड़ा मतभेद था लोगों में लेकिन फिर भी सारी बात जो है एकदम गांधी जी के पक्ष में चली गए इसलिए उन्होंने ऐसी बात कही थी तो ऐसी बोस अगला नेता जी सुभास चंदर बोस नीमन लिखित में से किसने 1947 के कांग्रेस कमेटी की बैठक द्वारा विभाजन के प्रस्ताव के पारित होने को राष्टवाद का संप्रदायवाद के पक्ष में समर्पन के रूप में लिया डाक्टर किचलू पूरस्वत्तमदास टंडन जवाहरलाल नहरू जीवी पंद ये तो ये हमारा 2014 का भी पेपर समाप्त हुआ तो 2012 से लेकर के 2014 तक के पेपर का डिसकसन हमने इस लेक्चर में किया अगले लेक्चर में हम 2015 से लेकर के 2019 तक के प्रस्तों को देखेंगे तो modern history को हम दो लेक्चर में कम्प्लीट करेंगे तो कमेंट करके हमें ये बताईएगा कि मैं जिस प्रकार से चीजों को समझा रहा हूँ जिस प्रकार से हम आगे बढ़ रहा है ये तरीका क्या आपको ठीक लग रहा या कोई और इसमें बदलाव किया जाना चाहिए तो ये हमें जरूर बताईएगा तो इस लेक्चर में बस इतना ही मिलता हूँ इसी तरह के अगले लेक्चर में तब तक के लिए आप सभी को नमस्कार